Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumbar. तो बहुत से बच्चों की क्वेरी आ रही थी, बहुत से बच्चे कंफ्यूज थे कि मैम हमारे बाकी सब्जेक्ट्स के तो मार्क्स लग गए लेकिन प्रोजेक्ट के मार्क्स ही नहीं लग रहे, हमें पता ही नहीं चल रहा कि उसके मार्क्स क्यों नहीं लग रहे, क्या हमारा प्रॉपर सबमिट हुआ था या नहीं, कहीं हमारा प्रोजेक्ट रिजेक्ट तो नहीं हो गया। तो उन बच्चों के लिए आज मैं ये वीडियो लेकर आ गई हूँ। जैसे कि आप इस स्क्रीन पर देख सकते हो, ये है IGNOU का, ignou grievance का एक पोर्टल, जहाँ पर आप अपनी क्वेरी डालकर भेज सकते हो और वहाँ से रिस्पॉन्स आ जाएगा कि आपके मार्क्स क्यों अपडेट नहीं हो रहे, उसके पीछे क्या रीज़न है। तो मैं आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से बताती हूँ कि आप इस पोर्टल तक कैसे पहुँचोगे, ठीक है। मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से बताती हूँ। मान लो आपने अपने फ़ोन में ऐसे गूगल क्रोम खोला और आप यहाँ पर लिखते हो ignou grievance, आपने ऐसे लिखा और ये फर्स्ट पेज आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करा। क्लिक करने पर यहाँ पर आप देख सकते हो ग्रीवियंस, आप यहाँ पर कि आपकी क्या प्रॉब्लम है सिलेक्ट करो। तो जैसे यहाँ पर degree, diploma, assignment, study material, यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना Projects. आपने प्रोजेक्ट सिलेक्ट करा, अब यहाँ पर उस पर सब्जेक्ट पूछ रहा है, तो यहाँ पर हमें क्या, जैसे आपके मार्क्स नहीं लग रहे तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो प्रोजेक्ट मार्क्स अपडेशन। आपने इस पर क्लिक कर दिया, अब यहाँ पर नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद वो आपका रीजनल सेंटर पूछेगा, तो जैसे आपका कोई भी रीजनल सेंटर है, मैंने मान लो यहाँ पर टिक कर दिया दिल्ली टू। इनरोलमेंट नंबर जो भी आपका है यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर लिख देना, जो भी आपका नाम है यहाँ पर नाम लिख देना। सिलेक्ट प्रोग्राम, जैसे आप DEC के स्टूडेंट्स हो तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना DECE, जैसे यहाँ पर DECE। अब नीचे आप अपनी ईमेल एड्रेस लिख देना, आप अपना मोबाइल नंबर लिख देना। प्लीज़ ईमेल एड्रेस और जो मोबाइल नंबर लिखोगे करेक्ट लिखना, क्योंकि यहीं पर रिस्पॉन्स आता है। उसके बाद आप अपनी क्वेरी में लिख सकते हो कि मैं I have submitted my project on this date, I have not, my marks are not reflecting in grade card, या जो भी आपकी प्रॉब्लम है या क्वेरी है आप यहाँ पर लिख सकते हो। यहाँ पर अपलोड के साथ आपको चूज़ फाइल का एक ऑप्शन मिल रहा है। जब आप ये चूज़ फाइल करोगे तो आप यहाँ पर कोई पिक्चर अटैच कर सकते हो। पिक्चर मान लो जैसे आप अपने जो आपने प्रोजेक्ट अपलोड करा था ऑनलाइन, तो उसमें एक वो एक्नॉलेजमेंट स्लिप दिखाते हैं ना, जिसमें आपका कंट्रोल नंबर भी शो हो रहा होता है, तो वो वाली स्लिप अपलोड कर सकते हो कि ये देखो हमने इस डेट पे प्रोजेक्ट अपलोड करा था। वो चूज़ फाइल में सेलेक्ट कर लेना इमेज और यहाँ पर आप सबमिट कर देना। जैसे ही आप सबमिट करोगे आपकी क्वेरी IGNOU के पास पहुंच जाएगी। ये होने के बाद आपके पास एक ऑटोमेटिक रिप्लाई आ जाएगा आपकी जीमेल पर।
तो जैसा कि आप इस स्क्रीन पर देख सकते हो, जब आप अपनी क्वेरी उस पोर्टल पर सबमिट करोगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली एक रिप्लाई आ जाएगा आपकी जीमेल पर, जहां पर आपकी सारी डिटेल्स होंगी जो आपने फिल करी होंगी। और यहां पर आपको सबसे ऊपर दिख रहा है grievance submission token GST number, इसके आगे एक सीरीज़ ऑफ नंबर्स होंगे, कुछ नंबर्स होंगे जो कि आपकी ग्रीवियंस का नंबर है। इस नंबर से आप चेक कर सकते हो कि आपका जो क्वेरी डाली है उसका स्टेटस क्या है। वैसे थोड़े दिन बाद आपकी जीमेल पर ही रिप्लाई आ जाएगा, उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आ जाएगा कि मान लो अगर आपके मार्क्स अपडेट नहीं हुए डीसी के प्रोजेक्ट के, तो उनकी तरफ से रिस्पॉन्स आ जाएगा कि क्या रीज़न है जिसकी वजह से अभी तक अपडेट नहीं हुए, या आपका प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो गया है, या जो भी प्रॉब्लम है, आपके पास यहीं पर जीमेल पर ही रिप्लाई आ जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी। इस वीडियो को लाइक कर देना, जिन फ्रेंड्स को इसकी ज़रूरत हो सकती है उनके साथ शेयर कर देना। Thank you very much for watching.